ACL surgery हो जाने के बाद उसका सक्सेस रेट, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है। तो उसके लिए जो सर्जन की तरफ से चीज़ें होती हैं वो तो सर्जन ध्यान रखेगा, बाकी मरीजों की तरफ से ऐसी कौन सी पांच मेन गलतियां होती हैं जिसकी वजह से उसका जो एसीएल लिगामेंट सर्जरी हुआ होता है उसका recovery अच्छा नहीं होता या वो फेल हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम वो उन गलतियों के बारे में बताएंगे जो कि मरीजों की तरफ से होती है जिससे कि लिगामेंट सर्जरी सक्सेसफुल नहीं रह जाती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Neeraj Srivastava. मैं एक आर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट हूं। मैं स्कोपी क्लिनिक वाराणसी में प्रैक्टिस करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा उद्देश्य यही रहता है कि हम इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने सारे दोस्तों को ये बता सकें कि कैसे अपने जोड़ों को स्वस्थ रखना है और कैसे लिगामेंट की सर्जरीज को सक्सेसफुल बनाना है, सर्जरी कब करवानी है, कब नहीं करवानी है, कैसे ठीक करना है, कैसे खर्चे होते हैं, सबके वीडियोस हमने बनाए हैं। बट मैंने देखा अपने पेशेंट्स में भी और कई बाहर के ऑपरेटेड पेशेंट्स में भी कि जो पेशेंट है उनको लगता है कि डॉक्टर साहब हमारा सर्जरी जो है ये तो सक्सेसफुल नहीं हो रहा है या फेल होने के कगार पे है या फिर हमारा उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया। तो देखिए, डॉक्टर फैक्टर्स को तो मैं बता चुका हूं कि आप जब भी किसी सर्जरी कराने जाएं तो उसमें आप ये देखें कि आपका सर्जन कितना एक्सपीरियंस है, क्या वो लिगामेंट की सर्जरी रेगुलर कर रहा है। तो मैं यहां से शुरू करूंगा। गलती नंबर वन जो कि ऑपरेशन से पहले ही हो जाती है मरीजों से। सबसे पहली गलती ये होती है कि आमतौर पर मरीज ये देखते हैं कि हमारा ऑपरेशन सस्ता कहाँ हो जाएगा। जी, आपको सिर्फ सस्ता नहीं देखना है, आपको देखिए ये मार्केटिंग कंपटीशन है, सस्ता होना ये सब कुछ सबको अच्छा लगता है, बट एक फिक्स रेट्स है, उसके नीचे अगर हो रहा है तो जरूर है कॉम्प्रोमाइज रेट में हो रहा है। ये भी हो सकता है कि आपका जो सर्जन हो वो कि रेगुलर सर्जरीज ना करता हो, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि जो आपका सर्जन हो वो रेगुलरली इन्हीं सर्जरीज को करता हो, उसके पास अच्छे नंबर्स हो, आपको सिर्फ रेट नहीं देखना। दूसरा, सर्जन की कॉम्पिटेंस से ज्यादा इम्प्लांट को वैल्यू देना। देखिए, इम्प्लांट को तवज्जो देना अच्छी बात है, बट उससे अधिक इंपॉर्टेंट है सर्जन की जो आपकी कॉम्पिटेंस है। पेशेंट्स इस पे परेशान रहते हैं, सर सर्जरी कौन सी करेंगे आप, स्क्रू वाली करेंगे, फाइबर टेप वाली करेंगे, ऑल इनसाइड करेंगे या बटन वाली करेंगे, या पेरोनियस निकालेंगे कि क्वाड्रिसेप्स निकालेंगे कि हैमस्ट्रिंग निकालेंगे। That is all surgeon's personal choice. उसकी कॉम्पिटेंस कितनी अच्छी है यही सक्सेसफुल होने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसकी कॉम्पिटेंस अच्छी होनी चाहिए, ये आपको पहले से पता करके रखना है, ऐसे ही कहीं पर नहीं चल जाना है। कोई बहुत बड़ा डॉक्टर है जो कि सिर्फ हड्डी का डॉक्टर है, उसके यहाँ बहुत भीड़ हुई है, बहुत सर्जरीज करता है, बट क्या वो लिगामेंट का एक्सपर्ट है, ये आपको पता करना है, ठीक है। ये हो गई गलतियां जो कि ऑपरेशन से पहले होती हैं। अब मैं आता हूं ऑपरेशन के बाद जो गलती। तो सबसे पहली गलती जो ऑपरेशन के बाद जो मैक्सिमम पेशेंट्स में मैं देखता हूं कि वो एक्सरसाइज को देर से शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे ही आपका ऑपरेशन हुआ और आप एनेस्थीसिया से बाहर निकले, जैसे ही आपके पैरों में मूवमेंट आना शुरू हुआ, उस समय से ही आपको एक्सरसाइज शुरू करनी है।
Exercises for ACL starts day zero, day of surgery पे ही आपको एक्सरसाइजेस शुरू कर देनी है, वेट नहीं करना है एक दिन या दो दिन का। अगर आपको दर्द हो रहा है तो पेन किलर ले करके एक्सरसाइज करनी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि हमारा दर्द जब पूरे तरीके से खत्म हो जाएगा तब हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे। फिर एक गलती क्या होती है कि हमें ऐसा लगता है कि एक्सरसाइज करने से जो कुछ खट की आवाज़ है या फिर कुछ सूजन बढ़ी या फिर कुछ भी आपको दर्द बढ़ा तो आपको लगता है कि वो एक्सरसाइज आपको हार्म करने वाली है, इसलिए उस पर आप रुक जाते हैं। देखिए, जो भी एक्सरसाइजेज आपको बताई जा रही है ये आपका ऑपरेटिंग सर्जन और आपका फिजियोथेरेपिस्ट आपको बताता है, तो उसको मालूम है कि इससे कोई भी नुकसान नहीं होने वाला। तो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो उससे आप तुरंत डिस्कस करें। अभी तो आप एडमिटेड ही हैं, राउंड्स पे उससे पूछें, स्टाफ नर्स से पूछें कि सिस्टर या फिर जो भी फिजियोथेरेपिस्ट है कि सर हमको ये दिक्कत हो गई तो क्या हम रुक जाएं? वो अगर बोलता है तो ही रुकें, खुद से ना रुक जाएं, क्योंकि most of the time patients रुक जाते हैं कि हमको तो सूजन बढ़ गई और हम नहीं करेंगे एक्सरसाइज, इससे हमको हार्म होगा। आपका लिगामेंट आपके एक्सरसाइज करने से कभी नहीं टूटेगा, वो सिर्फ गिरने पड़ने से ही टूटेगा। और अगर एक्सरसाइज नहीं किया, आपने पैर पतला कर लिया, पैर स्टिफ कर दिया, तब उसको टूटने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। फिर एक गलती पे आते हैं जो कि एक और बहुत कॉमन गलती है कि डॉक्टर साहब हमने अपना घुटना मोड़ना शुरू किया, लेकिन चूंकि मोड़ने पे दर्द हो रहा था इसलिए हम रुक गए। कुछ और लोग भी बोले डॉक्टर साहब तो मतलब बताए थे मोड़ने के लिए, लेकिन तुमको दर्द हो रहा है तो तुम रुक जाओ, जब चलेंगे अगले महीने उनसे पूछ के तब मोड़ेंगे। पर यह एक फैक्ट है कि जब आप पैर को मोड़ना शुरू करेंगे तो आपको दर्द होगा, और जितना ही दिन उसको आप सीधा रखेंगे उतना ही ज्यादा आपका पैर स्टिफ होगा और उसको उतना ही ज्यादा मोड़ने में पेन होगा। तो बिना दर्द सहे आप घुटना मोड़ नहीं सकते। अगर आपने टाइम रहते मोड़ लिया तो कम दर्द सहना पड़ेगा, और अगर आपने उसको लेट कर दिया तो आपको बहुत ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ेगा। कई बार तो इतना ज़्यादा स्टिफ हो जाता है कि पैर को मोड़ने के लिए ही एक आर्थोलाइसिस सर्जरी करनी पड़ती है दूरबीन की विधि से, जो कि मैंने बहुत से पेशेंट्स में देखा जो कहीं करा करके आए। उनका था कि डॉक्टर साहब पैर मोड़ने में तो दर्द हो रहा था, तो हमारे गांव में लोग बोले कि जब पैर का दर्द खत्म हो जाएगा ना तब मोड़ना। पर यह बात आप गारंटी के साथ लिख लीजिए मेरी कि पैर मोड़ने पे कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपका दर्द खत्म हो जाए और आप पैर मोड़ना शुरू करें। जब दर्द खत्म हो जाएगा तो आपका पैर और स्टिफ हो चुका होगा, उसको मोड़ने में बहुत ताकत लगेगी, बहुत ज़्यादा दर्द होगा, हो सकता है कि वो फिर मुड़े ही ना बिना किसी सर्जरी के। ठीक है। और एक गलती जो होती है वो बताता हूँ मैं आपको कि आप खाना कम खाते हैं कि आपको लैट्रिन जाना पड़ेगा, आपको दर्द होगा। आप खाना नहीं खाते हैं, इससे आपकी इम्यूनिटी डाउन होती है, आपकी वुंड हीलिंग जो होती है वो बहुत ही पुअर हो जाती है।
और एक जो गलती होती है कि हमको बहुत सारी दवाइयाँ खानी पड़ेंगी तब जा कर के हमारी एसीएल रिकवरी होगी। आप ज़बरदस्ती की दवाइयाँ खाते हैं और साइड इफेक्ट ले लेते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बार आपका घाव सूख गया उसके बाद दवा का कोई भी रोल नहीं है इसमें, बिल्कुल भी नहीं। बस एक अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए। न्यूट्रिशन सप्लीमेंट में आप प्रोटीन ले सकते हैं, विटामिन ले सकते हैं, बट कोई ऐसा दवा का रोल नहीं है। एक और जो गलतियां पेशेंट्स करते हैं कि सर्जरी के बाद फॉलो अप प्रॉपरली नहीं करते हैं। उनको लगता है कि डॉक्टर के पास गया वो क्या किए, बस पैर को छू करके देखे और कुछ कसरत बता दिए, कोई दवा तो लिखे नहीं, तो इसकी ज़रूरत क्या है, ये तो बस हमारा फीस की बर्बादी है या हमको ट्रैवल ज़्यादा करना पड़ रहा है। बट दोस्तों मैं बताऊं आपको कि अगर आपके पैर में कोई प्रॉब्लम होने वाली है तो वो पेशेंट से पहले डॉक्टर ही उसका पैर छू करके बता पाएगा। कभी-कभी एक्सरसाइजेस को मॉडिफाई करना पड़ता है, कभी-कभी ब्रेसेस को कंटिन्यू करना पड़ता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको फिर से कोई दवा देना पड़ता है, कुछ भी हो सकता है, तो आप फॉलो अप में जरूर जाएं। और एक गलती जो आप करते हैं वो ये करते हैं कि हम तो एक्सरसाइज खुद ही कर लेंगे, फिजियोथेरेपिस्ट क्या करता है, सिर्फ पैसे ले रहा है और जरा सा पैर मोड़ रहा है हमारा। जी बिल्कुल नहीं, हमेशा ऐसा होना चाहिए कि एक अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट की निगरानी में आपको फिजियोथेरेपी लगातार करवानी है जब तक कि आपकी पूरी रिकवरी नहीं हो पाए। अच्छा रिहैब ही फास्ट रिकवरी का मंत्र है। कोई भी तरीके की सर्जरी से आप अच्छे रिहैब पे नहीं जाएंगे अगर, तो आपका पैर अच्छे से नहीं रिकवर करेगा और आप जल्दी चलने या दौड़ने लायक नहीं होंगे। और एक बहुत बड़ी गलती जो कि हमारे फिजियोथेरेपिस्ट भाई लोग करते हैं, वो क्या करते हैं कि आपके पैर में बहुत सूजन आ रही है तो आप पे हम शॉर्ट वेव डायथर्मी या अल्ट्रासोनिक मसाज या फिर आईएफटी लगा देंगे। ये सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि सोचिए अंदर एक मेटल की बटन लगी हुई जो कि एंडो बटन है, उस पे वो जो रेज होंगी उस पे जाके गर्मी पैदा करेंगी, हो सकता है आपके टिश्यूज बर्न हो जाए। तो कोई भी हीटिंग थेरेपी कभी भी नहीं देनी है आपको किसी भी लिगामेंट की सर्जरी के बाद। करना क्या है, एक्सरसाइज के बाद अगर आपकी गर्मी बढ़ती है घुटने में तो आपको आइसिंग करनी है। आइसिंग आप 3 बार, 4 बार, 5 बार कर सकते हैं, लेकिन कोई भी आईएफटी या शॉर्ट वेव डायथर्मी या अल्ट्रासोनिक मसाज का कोई भी रोल नहीं है किसी भी रिहैब में। तो ये एक गलती और जो कि फिजियोथेरेपिस्ट भाई लोग करते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये जो कुछ चीज़ें बताया हूँ, अगर इनको आप ठीक से ध्यान देंगे तो आपकी रिकवरी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगर इसके बाद भी आपको कुछ और भी डाउट्स हैं तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, या फिर जो व्हाट्सएप का नंबर है इस पे आप एमआरआई शेयर करके हमसे पूछ सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा एक जो अगला वीडियो आने वाला है वो आने वाला है कि लिगामेंट सर्जरी के बाद, स्पेशली एसीएल सर्जरीज के बाद हम क्या एक्सरसाइजेस करें, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, operation के बाद, उसके बाद और रिहैब के टाइम पे और रिटर्न टू स्पोर्ट्स से पहले क्या एक्सरसाइजेस करें, इसकी बहुत डिमांड है। तो अगला वीडियो हम उसी पे बनाने वाले हैं।
अच्छा, ये जो मैंने आपको वीडियो अभी बताया है इसमें एक और डिस्क्लेमर बोलूँगा कि जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, ये चीज़ें मैं वो बता रहा हूँ जो कि मेरे अपने एक्सपीरियंस है, जो कि मैं अपने पेशेंट में फॉलो करता हूँ और जो कि most of the surgeons follow करते हैं। कभी-कभी स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में सर्जन्स आपको रिस्ट्रिक्ट करते हैं पैर मोड़ने के लिए या फिर एक्सरसाइज करने के लिए, तो उन सर्कमस्टेंसेस में अगर आपको आपका सर्जन मना कर रहा है तो मेरा वीडियो देख के ये चीज़ आप मत करिएगा, जो वो बोलेगा उसी को फॉलो करिएगा। जी, बहुत बहुत धन्यवाद।